जय जय। और इस पाइप से सीधा वहाँ तक सप्लाई होगा और वहाँ पर शनि जी विराजित है, वहाँ पर उनके ऊपर से ये ऑयल वहाँ पर गिरेगा।
Hello guys, welcome back to my channel. जैसे कि आपको पता है कि मैं अभी शिरडी में हूँ और शिरडी में मेरे दर्शन आफ्टरनून में हो गए थे, तो मैं अभी शनि शिंगणापुर की ओर निकल रहा हूँ। सो वीडियो के एंड तक पूरा देखें, क्योंकि आपको ही पता चलेगा कि अगर आप शिरडी आ रहे हैं तो शनि शिंगणापुर कैसे कवर कर सकते हैं और क्या क्या साधन है, और प्राइवेट व्हीकल से अगर आप जा रहे हो तो क्या क्या चार्जेस लगेंगे और कितना डिस्टेंस है, और वहाँ पर शनि शिंगणापुर में क्या क्या चीज़ें आप देख सकते हैं और मंदिर का परिसर कैसा है, ये सब डिटेल मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा। So let's start the video. Shirdi से शनि शिंगणापुर का टोटल किलोमीटर है seventy to seventy five kilometres और आपको डेढ़ घंटा लगेगा। और यहाँ तक कैसे पहुँच सकते हैं शनि शिंगणापुर, क्या क्या साधन है, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। शनि शिंगणापुर के लिए बीस पच्चीस किलोमीटर पहले आपको ऐसे बहुत सारे गन्ने के जूस सेंटर दिखेंगे जहाँ पर आप इसका मजा ले सकते हैं।
गन्ने का रस यहाँ पर इस तरह निकालते हैं, आप देख सकते हैं। इस लाइन में आप ऐसे बहुत सारे जूस सेंटर देख सकते हैं जहाँ पर इस तरह बैल बांधकर जूस को एक्सट्रैक्ट करते हैं, गन्ने का जूस। अभी यहाँ से शिरडी करीबन बीस से लेकर पच्चीस किलोमीटर है। ये हमारी गाड़ी है जिसमें हमारा है अभी। और यहाँ मेरे पीछे देख सकते हैं किस तरह से ये बैल यहाँ पर घूम रहा है, गन्ने का रस निकल रहा है। तो अभी अगर आप यहाँ पर इस तरह इस रोड पे अगर आओगे आपको ऐसे बहुत सारी जगह दिखेंगे और साथ ही में यहाँ पर ऐसे झूले वगैरह दिखेंगे, आप देख सकते हैं। यहाँ पर ये झूला वगैरह झूला झूल सकते हैं, यहाँ पर शांति से बैठ भी सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं अपनी फैमिली के साथ। यहाँ से शिरडी और करीबन सॉरी शनि शिंगणापुर करीबन बीस से लेके पच्चीस किलोमीटर है। आप वहाँ भी देख सकते हैं, यहाँ पर भी सेम इसी तरह बैल वगैरह। हमने हमारी गाड़ी यहाँ पर पार्क कर दी है और इस यहाँ पार्किंग का कोई फ़ी नहीं है, क्योंकि जब आप शनि शिंगणापुर इंटर करेंगे पर व्हीकल ट्वेंटी रुपीज़ आपसे चार्ज किया जाएगा। तो यहाँ पर आके इस पार्किंग लॉट में आप अपनी गाड़ी यहाँ पर सेफली पार्क कर सकते हैं। और ये पार्किंग एग्जैक्टली मंदिर के अपोजिट में ही है और यहाँ पर आप गाड़ी अपनी सेफली पार्क करके अंदर जाके दर्शन कर सकते हैं। और साथ ही में यहाँ पर आपको ऐसे अलग अलग दुकानें भी दिखेंगी जहाँ पर वो लोग आपसे कहेंगे कि यहाँ पर आके आप कुछ शनि महाराज को चढ़ाने के लिए कुछ लीजिए, बट वो सब ज़्यादा स्कैम ही है यहाँ पर। सो वहाँ लेने से अच्छा आप अंदर जाओ, ट्रस्ट वालों का डायरेक्टली ऑयल वहाँ पर वो बेच रहे हैं which is reasonable also, directly वहाँ से लो और शनि महाराज के आप चढ़ाओ और सो that you know आपका शनि थोड़ा कम हो जाए।
सो गाइज, मैं आया हूँ अभी शनि शिंगणापुर। ये मेरे पीछे में आप देख सकते हैं ये एंट्री गेट है। सो ये मंदिर ट्वेंटी फोर बाई सेवन खुला रहता है और इस जगह की इम्पोर्टेंस ये है कि अगर आप पे शनि ज़्यादा भारी है तो यहाँ पर आ, आके आप हल्का कर सकते हैं। और यहाँ पर मान्यता है कि इस मंदिर में और इस एरिया में कहीं चोरी नहीं होती। तो अभी हम अंदर चलते हैं और पूरे अंदर आपको दिखाता हूँ कि किस तरह शनि महाराज विराजित है और ऑयल वगैरह जो आप यहाँ से परचेस करोगे वो कहाँ डाल सकते हैं यहाँ पर, वो मैं आपको अंदर बताता हूँ। श्री शनेश्वर देवस्थान शनि शिंगणापुर, यही है इसका एंट्री। यहाँ पर इसके अंदर आप जा सकते हैं अंदर दर्शन करने के लिए। वहाँ पर ऑयल मिल जाएगा। यहाँ पर चप्पल स्टैंड है यहाँ पर। सो हम चप्पल यहाँ पर रख के अंदर शिव जी शनि जी के दर्शन करने चलते हैं। ये यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑयल सेल काउंटर। ये अंदर मंदिर के अंदर में आपको यहाँ पर ऑयल ले सकते हैं अगर आपको चढ़ाना है। बाहर बहुत सारी दुकानें रहेंगी जो बोलेंगे कि यहाँ से लेकर जाओ, बट ये ट्रस्ट का ही है ये ऑफिस, तो यहाँ से ही आप ले सकते हैं ऑयल और अंदर जाके शनि जी को चढ़ा सकते हैं आप। ये ट्रस्ट के ये जो ऑयल रेट्स आप देख सकते हैं, hundred M L thirty five rupees, two hundred sixty five M L, two hundred M L sixty five rupees. तो ये सब आप देख सकते हैं यहाँ पर इसके rates. So let's go inside now. यह है checking point, ladies and gents. इस टाइम में ज़्यादा भीड़ नहीं है यहाँ पर। जनरली यहाँ पर वैसे भी उतना भीड़ नहीं रहता। अगर आप यहाँ पर आ रहे हो आधे घंटे के अंदर आपका दर्शन हो जाएंगे, आपके दर्शन हो जाएंगे और बाहर आप निकल सकते हो। यह है डोनेशन काउंटर, अभिषेक रिसेप्शन काउंटर। सब अगर आपको कोई डोनेशन वगैरह करना है तो यहाँ दे सकते हैं आप। Please offer oil here. So आप जो अपने साथ जो तेल लेके आ रहे हो आप यहाँ डाल सकते हैं। जो भी आप ऑयल लेकर आ रहे हैं यहाँ पर आप डाल सकते हो उसमें। और यहाँ इस पाइप से तेल पूरा एक्सट्रैक्ट करके वहाँ पर शनिदेव है, वहाँ पर जाके उनके ऊपर से ये ऑयल गिरेगा वहाँ पर। जब आप लाओगे ऑयल तो यहाँ पर आपको डालना पड़ेगा और इस पाइप से सीधा वहाँ तक सप्लाई होगा और वहाँ पर शनि जी विराजित है, वहाँ पर उनके ऊपर से ये ऑयल वहाँ पर गिरेगा। जय शनिदेव, जय शनिदेव।
जय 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 जय। सो गाइज, जो मैंने बताया था, अगर आप जो अपना खुद का ऑयल ला रहे हो वहाँ से सप्लाई होके यहाँ से ऐसे नीचे गिरेगा। और अगर आप फाइव हंड्रेड रुपीज़ का अगर टिकट ले रहे हो तो डायरेक्ट आप वहाँ पर जाकर डायरेक्टली आप अपने हाथों से ऑयल चढ़ा सकते हैं शनि महाराज को। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर ये लोग चढ़ा रहे हैं। सो आपका चॉइस है, अगर आपको डायरेक्ट वहाँ जाके करना है तो पाँच सौ रुपये टिकट लेना पड़ेगा, या फिर नॉर्मली अगर आप अब आप आ रहे हैं नॉर्मल दर्शन में तो वहाँ पर आपको चढ़ाना पड़ेगा और वो ऑयल यहाँ पर आएगा, यहाँ से डायरेक्ट शनि महाराज के ऊपर गिरेगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर डायरेक्टली शनि भगवान के ऊपर तेल गिर रहा है डायरेक्टली। और अगर आपको डायरेक्टली जाकर वहाँ पर अगर अपने हाथों से चढ़ाना है तेल तो आपको पाँच सौ रुपये का टिकट लेना पड़ेगा। इस लाइन में यहाँ पर खड़े रहना पड़ेगा और वहाँ से आप अपने हाथों से शनि महाराज को ऑयल चढ़ा सकते हैं। ये आप मेरे पीछे देख सकते हैं, शनि शनि महाराज यहाँ विराजित है। और आपको भी अगर शनि महाराज के दर्शन करना है तो आप यहाँ कभी भी आ सकते हैं। और ट्वेंटी फोर आवर्स ये मंदिर खुला रहता है। और अगर आप नॉर्मल ऑयल लेके आ रहे हैं तो एक जगह है वहाँ पर आप अपना ऑयल रखें तो यहाँ पर यहाँ तक वो सप्लाई से यहाँ तक आ जाएगा। या फिर पाँच सौ रुपये टिकट देके यहाँ तक पूरे ऊपर आके अपने हाथों से रहे तो अपने हाथों से यहाँ पर आके ऑयल को डायरेक्ट शनि भगवान को ऊपर चढ़ा सकते हैं। ये कुछ इस तरह है शनि महाराज का इस मन, ये मंदिर। मेरे बैकग्राउंड में आप देख सकते हैं पूरा शनि महाराज के प्रीमाइसेस है ये सब। ऑयल आप बाहर दुकानों से ना लें, अंदर ही ट्रस्ट वालों का ऑयल का काउंटर है, वहाँ पर ही आप ऑयल लें। Because बाहर अगर आप लोगे आपसे ज़्यादा रेट लेंगे और गाड़ी रखने के नाम पे आपको स्कैम भी कर सकते हैं। सो यहाँ पर आप थोड़ा बचे इस चीज़ से। यहाँ पर इस मंदिर की विशेषता है कि यहाँ पर इस गांव में कोई भी कोई भी दरवाजे नहीं है, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि यहाँ पर इस गांव में चोरी नहीं होती है। तो आप यहाँ पर देखोगे कि मोस्टली मोस्ट ऑफ the घर में यहाँ पर दरवाजे नहीं रहेंगे, क्योंकि यहाँ पर चोरी बिल्कुल नहीं होती है।
अगर आप शिरडी आ रहे हैं तो शनि शिंगणापुर आना ना भूलें, क्योंकि ये शिरडी से ज़्यादा दूर नहीं है, करीबन seventy to seventy five kilometre से। यहाँ तक आने के लिए आप अपनी खुद की व्हीकल से भी आ सकते हैं, या फिर अगर आप एक दो फैमिलीज है तो एक गाड़ी करके आ सकते, करीबन जिसका फ़ीस है तीन हज़ार से चार हज़ार रुपये लेंगे वो अप एंड डाउन का। या फिर आप शेयरिंग में भी आ सकते हैं, पर हेड टू हंड्रेड रुपीज़ वो लेंगे, आपको यहाँ तक लेकर आएंगे, दर्शन कराएंगे, वापस शिरडी में आपको छोड़ देंगे। ऐसे यहाँ पर अलग अलग दुकानें मिलेंगे कि यहाँ से आप गाड़ी यहाँ रखें और तेल वगैरह यहाँ से ख़रीदें, बट ऐसा ना करें क्योंकि आपको ट्रस्ट वालों का अंदर में ही आपको यहाँ पर मिल जाएगा तेल। तो यहाँ आप यहाँ अंदर से ही तेल ले और अंदर लेके शनि महाराज के ऊपर चढ़ाए आप।
सो, कमेंट करके आप ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, और वीडियो अच्छा लगे तो please like share and subscribe to my channel. ऐसे ही कुछ अच्छे ट्रैवल वीडियो के साथ मैं अगली वीडियो में मिलता हूँ। तब तक के लिए बाय बाय।